आपको ऐसा ही खेलते रहना चाहिए, आपको कुछ न कुछ करते रहना चाहिए। क्या मुझे ऐसा ही पढ़ाते रहना चाहिए? उन्हें मेहनत करते रहना चाहिए। क्या गाइस आप इस तरह के हिंदी सेंटेंसेस को इंग्लिश में कन्वर्ट करना जानते हैं? अगर नहीं तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिए। यानी मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा कि आप शुड के साथ वर्ब में आईएनजी का प्रयोग कर देंगे। यानी ऐसा बताया जाता है कि जब किसी व्यक्ति को, किसी पर्सन को, यानी सामने वाले व्यक्ति को कोई कार्य करने के लिए, कोई कार्य करने के लिए अगर सलाह दिया जाए, उसको कुछ काम करने के लिए बताया जाए, वो भी कंटिन्यू, वो भी लगातार करने के लिए बताया जाए, तो उसमें शुड के साथ हम वर्ब में आईएनजी का प्रयोग करते हैं। इकलौता शुड के साथ नहीं, यानी should be के साथ हम वर्ब में आईएनजी का प्रयोग करते हैं। एक बार और, अगर किसी व्यक्ति को लगातार लगातार कोई कार्य करने के लिए या होने के लिए उसको सलाह दिया जाए तो उसमें एक्शन होता है, हम जस्ट should be के साथ क्रिया में आईएनजी का प्रयोग करते हैं। शायद ये बात आपको ढंग ढंग से समझ में नहीं आई होगी, लेकिन यह एक ट्रिक है। अगर आप should be के साथ आईएनजी का प्रयोग करते हैं तो बस आपको यह देखना है कि चाहिए के पहले रहना, चाहिए के पहले रहना, चाहिए के पहले रहना और चाहिए के पहले रहना। अब उस रहने के पहले ते, ते, ते और ते, ये आप ट्रिक अगर फॉर्म अपनाएंगे तो आपको ये गारंटी है, मैं गारंटी देता हूं कंफर्म हो जाएगा कि शुड के माध्यम से सामने वाले को एक्शन कराने का प्रयास किया जा रहा है, सलाह दिया जा रहा है। यहां देखिए, आपको ऐसा ही खेलते रहना चाहिए, ते रहना चाहिए, ते रहना चाहिए, ते रहना चाहिए, ते रहना चाहिए। गाइस इसमें किसी कार्य को लगातार होने के लिए सलाह दी जा रही है, तो जब ते रहना चाहिए हो तो आप should be के साथ V four, V four means I N G, V four means I N G, यानी क्रिया में I N G लगाना है। अब यहां देखिए, आपको ऐसा ही खेलते रहना चाहिए, तो सबसे पहले आपको की मीनिंग आपको लगाना है यू। अब आइए चाहिए के लिए, चाहिए की मीनिंग यहां पर लगाएंगे शुड। अब रहने के लिए लगाएंगे बी, और ये जो है ना खेलते रहना चाहिए, पढ़ते रहना चाहिए, यानी जिसमें ते शब्द रहेगा वो आपका मेन वर्ब है, यानी वो आपका एक्शन है। अब उसमें हम क्या करेंगे, जैसे प्ले, प्ले मीन्स होता है खेलना, उसमें लगाएंगे I N G, यानी you should be playing, आपको खेलते रहना चाहिए। बिल्कुल उसी के बेसिस पर नीचे वाले सेंटेंस को देखेंगे, आपको कुछ न कुछ करते रहना चाहिए, तो आपको, आपको की मीनिंग यहां लगाएंगे यू, उसके जस्ट बाद हम चाहिए, चाहिए जो मॉडल वर्ब है इसके बाद लगाएंगे शुड, और उसके बाद रहने के लिए बी। अब यह आपका आ गया एक्शन, यानी करना, तो करने की मीनिंग होगा डू, इसमें लगा है ते, यानी ते लगने का मतलब कि आपको I N G जोड़ना है। तो you should be doing, कुछ न कुछ की मीनिंग होती है समथिंग, समथिंग और the other, other. इसी के बेसिस पर नीचे वाले सेंटेंस में क्या मुझे ऐसा ही पढ़ाते रहना चाहिए, यानी गाइस ऊपर वाली सेंटेंस में आपको कुछ ऐसा ही, आपको ऐसा ही खेलते रहना चाहिए कि मीनिंग, यानी ऐसा की मीनिंग यहां छूटा हुआ है सो। अब इसी की तरह से इसी के बेसिस पर नीचे देखेंगे क्या मुझे ऐसा ही पढ़ाते रहना चाहिए, तो यहां पर एडवाइस लिया जा रहा है, यहां पर खुद मैं सलाह ले रहा हूं। यानी सबसे पहले क्या आया हुआ है, तो जब भी कोई हिंदी सेंटेंस क्या से बिगिनिंग होती है, यानी क्या से शुरुआत होती है, तो उसमें लगने वाले हेल्पिंग वर्ब पहले लिख देते हैं, तो क्या के मतलब निकल जाता है। यानी यहां पर शुड, मैंने शुड लिखा, शुड लगाने से क्या के मतलब निकल गया और साथ ही साथ चाहिए का भी मतलब निकल गया। अब रहने के लिए यानी सबसे पहले सब्जेक्ट आपका मुझे है तो आई, और तब रहते यानी रहने के लिए बी, और पढ़ाते यानी पढ़ाते, ये आपका मेन वर्ब है, यानी इसमें ये एक्शन है, इसमें आपको I N G लगानी है। तो should I be teaching, ऐसे ही, यानी शो, सो मीन्स होता है ऐसे ही। इसके बाद उन्हें मेहनत करते रहना चाहिए, उन्हें सब्जेक्ट आपका दे, दे के जस्ट बाद लगाएंगे चाहिए के लिए शुड, यहां लगा शुड। उसके बाद रहना, रहने के लिए लगाएंगे बी। अब रहने के जस्ट पहले आता है करते, यानी मेहनत करते, मेहनत करते यानी आपका मेन वर्ब है, यानी आपका एक्शन है, तो इसमें मेहनत करने की मीनिंग होती है टॉयल, यानी टॉयल यानी कड़ी मेहनत करना, परिश्रम करना। आप इसमें लगाएंगे I N G, तो they should be toiling, उनको ऐसे ही मेहनत करना, उनको ऐसे ही मेहनत करने रहना चाहिए। तो गाइज ये मेरा रहा प्रयास, यानी should be के साथ आप वर्ब में I N G लगा सकते हैं। कब? जब हिंदी सेंटेंस के लास्ट में जाते रहना चाहिए, पढ़ते रहना चाहिए, खेलते रहना चाहिए। जब भी इस तरह के सेंटेंस आए तो इसमें एक्शन होता है और should be के साथ आप वर्ब में I N G का प्रयोग कर सकते हैं। Thanks lot.